राम राम सभी को, मैं हूं भगवाधारी और स्वागत है आपके अपने चैनल forex Earning में। आज का जो वीडियो है वो TRADE RECAP है इस वीक का। पिछली वीडियो में जो TRADE RECAP मैंने डाला था उसमें मैंने बोला था कि कोशिश करूंगा हर वीक जो भी ट्रेड मैं लेता हूं उसमें एक दो ट्रेड का मैं आपको रिकैप डाल सकूं, ताकि आपको समझ में आए कि ट्रेडिंग ट्रेड मैं कैसे लेता हूं। तो उसी सीरीज में ये हमारा दूसरा वीडियो है जो वन इस टू सिक्स का मेरा टारगेट था। और अगर आप देखोगे अप्रॉक्स वन इस टू सिक्सटीन गया है। तो इस ट्रेड का मैं लॉजिक और रीजन के साथ बताऊंगा कि ये ट्रेड क्यों लिया। दूसरा ट्रेड मैंने ये लिया था, ये दोनों ट्रेड का मैं बताऊंगा कि किस तरीके से मैंने लिया था। इस ट्रेड को देखने से पहले, जैसे ये ट्रेड हमने लिया है, इसको देखने के लिए हमको सबसे पहले चलना पड़ेगा फोर आवर में। तो चलते हैं फोर आवर में। ये हमारा फोर आवर का चार्ट है। अगर फोर आवर में आप देखोगे तो हमारा अभी मार्केट क्या चल रहा था, डाउन आया, इसके बाद फोर आवर में क्या चल रहा था, अप जा रहा है, ये अप मूव है, है ना। इसी अप मूव में क्या है कि मार्केट ये क्या है, इंटरनल अभी चल रहा है। इंटरनल क्यों है? क्योंकि ये हायर हाई और हायर लो और फिर से ये हायर हाई बना चुका है। और जब हायर हाई और हायर लो होता है और मार्केट उस दोनों के बीच में जब घूमती है ना, तो हम उसे इंटरनल बोलते हैं, इंटरनल स्ट्रक्चर। तो जैसे ये क्या है, ये रेंज है पूरा, ये ये रेंज क्या होता है, ये जो playlist बनी हुई है smc की, उसमें मैं बता चुका हूं, उसमें आप जाके देख सकते हो, ठीक है। इंटरनल एक्सटर्नल स्ट्रक्चर में राइट साइड में आपको आई बटन दिख रहा होगा, उस पर वहां पे मैंने लिंक पिन कर दिया है, तो वहां पे भी जाके आप देख सकते हो ये इंटरनल एक्सटर्नल स्ट्रक्चर का। तो ये क्या है, हमारा रेंज है पूरा, है ना। अब इसी रेंज में क्या हो रहा है, मार्केट जो चल रहा है वो अभी बियरिश में है। एक रेंज है जो बुलिश का है, बुलिश में ही ये इंटरनल जो चल रहा है वो हमारा बियरिश चल रहा है। बियरिश चल रहा है, कैसे चल रहा है आप देखो, मार्केट ने यहाँ पे देखोगे तो ये फोर आवर का क्या था, यहाँ पे आप देखोगे मैं आईवी कैंडल डाल दे रहा हूँ। आप अगर देखो तो मार्केट क्या कर रहा है, यहाँ से पहले मार्केट ने ये बनाया था higher high, sorry lower low, lower high, क्योंकि मार्केट ने यहाँ पे ले लिया, ठीक। फिर इसको आउट करके, ठीक है, फिर से इसको आउट किया, फिर से नीचे आया, तो मतलब ये हमारा लोअर लो, ये हमारा लोअर हाई। तो ये क्योंकि इसको ये इनवैलिड कर चुका है इसीलिए ये लोअर लो है और ये हमारा लोअर हाई है, है ना। तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो ये हमारा लोअर लो, ये हमारा लोअर हाई। फिर मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया। ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर करने के बाद अगर आप देखोगे तो ये हमारा लोअर लो बना। लोअर लो क्यों बना, क्योंकि ये जो सिंगल मूव थी यहाँ से लेके यहाँ तक, है ना, अगर देखोगे तो ये हमारी ये पूरी सिंगल मूव थी। मार्केट ने यहाँ पे ब्रेक किया और ये ब्रेक करने के बाद में ये इसको इस ब्लैक कैंडल ने ब्रेक किया हुआ है। अगर आप देखोगे तो इसको इस कैंडल ने ब्रेक किया, फिर इस कैंडल को इस कैंडल ने ब्रेक किया, है ना, और फिर इसको इसने ले लिया। तो हमारा वैलिड आईडीएम जो हो गया 4 आवर का, ये हमारा वैलिड आईडीएम हमारा 4 आवर का ये हो गया, है ना, ठीक है। मार्केट ने यहाँ पे लोअर लो क्यों बनाया, क्योंकि इस आईडीएम को ले लिया। फिर इस आईडीएम को लेने के बाद मार्केट और ऊपर गया और ये हमारा क्या है, ये बार बार liquidity स्वैप, स्वैप करके ये ड्रॉप हुआ, है ना। तो ये हमारा क्या बना दिया, लोअर हाई। लेकिन ये जो लोअर हाई बनाया ये हमारा आईडीएम भी हो गया। क्यों आईडीएम हो गया, तो ये सब मैं अपने वीडियो में बता चुका हूं, आप जाके देख लो, मैं फिर भी एक बार बता दे रहा हूं। क्योंकि जब भी मार्केट अगर लोअर हाई बनाता है और उस बीच में आईडीएम नहीं होता है, है ना, तो वो जो लोअर हाई बनता है वो वीक लोअर हाई हो जाता है, मतलब वो आईडीएम का काम करता है। तो वही हुआ, मार्केट ने क्या किया, ये लिया, ये हमारा आईडीएम बन गया। आईडीएम के जस्ट ऊपर हमारा ये क्या था, ऑर्डर फ्लो। अगर ये देखोगे ये पूरा हमारा ऑर्डर फ्लो है, है ना। तो इसी ऑर्डर फ्लो को लिया है और मार्केट ड्रॉप हुआ है। अब यहां तक तो हम आ गए। अब हम क्या चलते हैं इसको अब अब 15 मिनट में, क्योंकि ट्रेड हमने यहां से लिया है ना, तो हम चलते हैं अब 15 मिनट में। 15 मिनट में अगर देखोगे तो ये भी ट्रेड मैंने लिया था, है ना, और ये सारे ट्रेड भी लिए थे। तो ये क्या है, ये प्राइस मैसी है पूरा। तो इसको मैं अभी के लिए हटा देता हूं। ये जो लाइनिंग है बस उसको आप समझो कि ये हमारा ऑर्डर फ्लो है ना। अब इसको पहले एक बार यहाँ पे 15 मिनट को समझते हैं और समझिए कि मतलब हायर टाइम फ्रेम को और लोअर टाइम फ्रेम को कैसे मार्केट एक ही एक ही जगह पे आपको कितनी बार आपको मौका देता है मार्केट। अगर आप देखोगे 15 मिनट में तो आ, मार्केट ने क्या किया है, ये ये पूरा 15 मिनट का स्ट्रक्चर था, बनाया higher low lower high lower low lower high, फिर ये मैनिपुलेट किया ऊपर और नीचे, फिर से मार्केट ऊपर गया और यहाँ पे सबको लगा कि ये बाइंग में जाएगा, लेकिन मार्केट ने क्या किया, ये बाइंग से यहाँ पे ड्रॉप किया। अब ड्रॉप होने के बाद अगर 15 मिनट का स्ट्रक्चर देखोगे तो ये ये पूरा मैनिपुलेट कर चुका है, ये पूरा मैनिपुलेट करके ऊपर ड्रॉप, ऊपर ब्रेक किया, फिर नीचे ब्रेक किया। तो ये जो हमारा स्ट्रक्चर पूरा है ना, ये अब क्या हो गया, ये हमारा इनवैलिड हो गया, मतलब ये खत्म हो गया 15 मिनट का, है ना। तो इसको इस तरीके से हटा दिया। अब क्या हो गया, तो ये जो हमारा क्या था, लोअर लो, मतलब ये ब्रेक किया, फिर ये ऊपर चल गया, तो मतलब ये हमारा हायर लो हो गया। हायर हाई कहाँ पे बनाया मार्केट ने, यहाँ पे। लेकिन ये मार्केट ने क्या किया, लिक्विडिटी स्वैप किया था। तो जब ये लिक्विडिटी स्वैप किया था तो एक एंट्री मैंने ये दी हुई है, अगर पिछली वीडियो में आप देखोगे ना तो ग्यारह तारीख जो भी मैंने वीडियो डाली थी उसमें इस इस ट्रेड का भी लॉजिक बताया हुआ था। ये जो डली हुई है ना, एक यहाँ से मैंने ट्रेड ली थी और ये इसका मैंने लॉजिक बताया हुआ था, ठीक है। तो मार्केट ने क्या किया, ये न्यूज में इसको मैनिपुलेट करके ड्रॉप हुआ। अब ये ड्रॉप हुआ है तो ये हमारा हायर हाई बना है फिफ्टीन मिनट का, ये हमारा हायर लो है, है ना। अब इस फिफ्टीन मिनट में ये हमारा हायर हाई, ये हमारा हायर लो, और फोर्टी फोर आवर में हमारा क्या था, ये higher high, sorry lower low और लोअर हाई। तो अभी हम फोर आवर का तो देख चुके हैं, फोर आवर का हम आगे देखेंगे, बस इसका लॉजिक समझ लीजिए पहले। तो अब क्या हुआ है कि फिफ्टीन मिनट में हायर हाई बना, ये हमारा हायर लो बना, लेकिन अगर देखोगे तो ये रेंज क्या है फिफ्टीन मिनट का, फिफ्टीन मिनट का रेंज कौन सा है, ये है। फोर आवर का भी रेंज यही है। तो फोर आवर में कब होगा ये हायर लो, जब मार्केट इसको ब्रेक करेगा, है ना। और फिफ्टीन मिनट में भी कब होगा, जब मार्केट इसको ब्रेक करेगा। तो ये हमारा हायर लो, ये हमारा हायर हाई फिफ्टीन मिनट के अकॉर्डिंग, और मार्केट यहां से यहां तक ड्रॉप हुआ है। तो ये जब तब तक इसको ब्रेक नहीं करेगा, ये सारा हमारा क्या है, ये रेड वाला जो भी हमारा क्या है, इंटरनल, फिर से वही चीज है ना। तो ये हमारा क्या मार्केट बन रहा था इंटरनली हमारा 15 मिनट में, ये हमारा lower high lower low lower high lower low बनाते हुए जा रहा था, ठीक। अब ये जब लोअर हाई लोअर लो बनाते हुए जा रहा था तो इसका ये जो स्ट्रक्चर है ये हमारा 15 मिनट का, उसके अकॉर्डिंग आप देखोगे तो मार्केट ने लोअर हाई जो लोअर लो ब्रेक किया है, हायर लो जो ब्रेक किया है वो यहाँ पे ब्रेक किया है। तो मार्केट ने ये लोअर लो बनाया, ये लोअर हाई बनाया, फिर से ये लोअर लो बनाया, फिर से ये लोअर हाई बनाया, ठीक है। अब ये ये क्या हो गया हमारा इंटरनल, ये क्या हो गया 15 मिनट का इंटरनल। तो जो इंटरनल होता है ना वो हमेशा लिक्विडिटी का काम करता है। ये हमारी क्या है, लिक्विडिटी। तो मतलब हायर टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग, या फिर अगर जैसे 15 मिनट में गया है ये, अगर मार्केट 15 मिनट के लेके ऐसे ड्रॉप हो जाएगा तो फिर इसको मैनिपुलेट नहीं करेगा, ये जाके इसको मैनिपुलेट कर सकता है, है ना। तो ये जो होता है हमारा इंटरनल क्या हो गया, लिक्विडिटी। तो मार्केट ने क्या किया है अगर आप देखोगे, देखो लोअर हाई लोअर लो, फिर से ये लोअर लो बनाया। मार्केट ने क्या किया है, ये ट्रेंड लाइन liquidity बनाया, ट्रेंड लाइन liquidity बना के ऐसे जाके ये मैनिपुलेट करके ये ड्रॉप हो गया, लेकिन मार्केट ने अभी इस liquidity को नहीं लिया। तो मार्केट ने क्या किया है, अभी 4 आवर में चलते हैं एक बार, ये liquidity बनाया, यहाँ पे हमारी क्या थी, यहाँ पे इंटरनल liquidity, मैं एक बार, अ, 15 मिनट की जो liquidity है उसको मार्क कर दे रहा हूँ ताकि समझ में आए। ये हमारी क्या है, 50 मिनट की liquidity है। अब चलते हैं 4 आवर में पहले देख लेते हैं हमारी liquidity कौन सी है, 4 आवर की ये है। तो मार्केट को क्या करना, सॉरी 50 मिनट की liquidity कौन सी थी, इंटरनल। ये कौन सी liquidity है, इंटरनल। तो मार्केट को इसको लेना था, लेकिन 15 मिनट के अकॉर्डिंग आप चलोगे तो मार्केट में स्ट्रक्चर को ही फॉलो करते हुए चला है, है ना। ये देखो मार्केट ने क्या किया, ये ट्रेंड लाइन liquidity बनाया। ट्रेंड लाइन liquidity बनाने के बाद मार्केट ये ऐसे गया, इसको अभी टच नहीं किया था, है ना। ये जो हमारा ऑर्डर फ्लो बना था, ये <clears throat> ये जो हमारा 50 मिनट का ऑर्डर फ्लो था उसको टच नहीं किया था। तो मार्केट ने क्या किया है, इस ऑर्डर फ्लो को लेके प्रॉपर जो स्ट्रक्चर मैंने बताया हुआ है आपको वीडियो में कि ट्रेंड लाइन वगैरह, ट्रेंड लाइन liquidity कैसे बनती है, क्या बनती है, उस सबको लेते हुए ये पूरा, ये पूरा इस तरीके से ये लेके ड्रॉप हो गया, ठीक है। ये हमारा 15 मिनट में ड्रॉप हो गया। तो अब क्या हुआ, 15 मिनट का, 15 मिनट का ये लोअर लो, ये लोअर हाई, फिर से ये लोअर लो, फिर से ये लोअर हाई, ये फिर से ये लोअर लो। लेकिन वही चीज अगर, अ, 4 आवर में चलोगे तो 4 आवर में भी 15 मिनट में क्या हुआ, ये हमारा लोअर हाई लोअर लो। अब हमारे लिए ये क्या हो गया, ये हमारा 4 आवर का क्या है, आईडीएम है। लेकिन यही चीज अगर 15 मिनट में चलेंगे, ये 15 मिनट में अगर हम देख रहे हैं तो ये 15 मिनट में हमारा क्या है, ये हमारा स्ट्रॉन्ग हाई है, स्ट्रॉन्ग लोअर हाई है, है ना। तो मार्केट इसको अगर ब्रेक करेगा तो हमारे अकॉर्डिंग चोच हो गया। लेकिन 4 आवर के अकॉर्डिंग हम देखें तो ये हमारा क्या है, लोअर हाई तो है, लेकिन ये हमारा क्या है, स्ट्रॉन्ग लोअर हाई नहीं है। ये हमारा 4 आवर में आईडीएम भी, भी है, क्योंकि इस बीच में कोई आईडीएम नहीं है, है ना। तो यहाँ से हमें एंट्री बनती थी, और ये एंट्री बनती थी, क्यों बनती थी, क्योंकि मार्केट इसके ऊपर में एक liquidity भी छोड़ के गया हुआ है, है ना। ये जो liquidity है इसको थोड़ा देर के लिए अब हटा दे रहा हूं। 4 आवर के अकॉर्डिंग में क्या है, हमारा हायर लो भी है और आईडीएम भी है, लेकिन 15 मिनट के अकॉर्डिंग हमारा क्या है, स्ट्रॉन्ग हायर लो है।
सॉरी लोअर हाई, ये हमारा स्ट्रॉन्ग लोअर हाई है। तो मार्केट, ये जरूरी नहीं है कि मार्केट इसको लेके जाएगा, क्योंकि इसको ये क्या बोलते हैं, इसको मैनिपुलेशन, छोटे टाइम फ्रेम के लिए हमारा मैनिपुलेशन हो गया, लेकिन 4 आवर के लिए ये परफेक्ट सेल है, ठीक है। मतलब मार्केट यहाँ से जाएगा, इसको liquidity लेके यहाँ से ड्रॉप होगा। भले ही ये मेरे एरिया में ड्रॉप नहीं हुआ है, ये हमारे एरिया में नहीं आया है, ये थोड़ा सा पहले से ड्रॉप हो गया, इसलिए मैं ये एंट्री नहीं ले पाया, इसीलिए मैंने ये एंट्री ली, क्योंकि यहाँ पे मेरा एंट्री छूट गया था, मैंने इसलिए ये एंट्री ली। तो अभी क्या है, ये पूरा लॉजिक आप लॉजिक के साथ समझें और पूरा रीजन, लॉजिक और रीजन दोनों साथ में चल रहा है हमारा। तो हमारा क्या है, यहाँ पे भी एक बाई दिया हुआ है जो मैंने ग्रुप पे डाला हुआ था, और ये सब का भी, ये सब का भी इसमें बीच में मैंने ली, नहीं लिया। अब यहाँ पे आप देखोगे तो मार्केट ने क्या किया, ये 15 मिनट का ड्रॉप किया। ड्रॉप करने के बाद अगर आप देखोगे तो ये 4 आवर का, चलो 4 आवर में फिर से 4 आवर में क्या था, ये जो हमारा था ना, ये, ये हमारा ब्रेकर ब्लॉक था, क्योंकि जो ऑर्डर फ्लो था, ये हमारा ऑर्डर फ्लो यहां से लेके यहां तक है ना, इसी ऑर्डर फ्लो में मार्केट आया, टैप किया, और टैप करने के बाद फिर यहां से मार्केट ऊपर गया है, तो इसीलिए मैंने यहां पे एक बाई लिया है। ये देखो, ये मार्केट यहाँ पे टैप किया, टैप करने के बाद हमारा यहाँ पे आया, इसीलिए मैंने यहाँ पे बाई लिया। और फिर यहीं पे हम एक मिनट में अगर देखना चाहे रीजन, तो मैं एक मिनट में भी दिखाता हूँ आपको। ये देखो मार्केट यहाँ पे आया है, इस एरिया पे आके, और ये एक रूल है, उसके अकॉर्डिंग जो मेरे मेंटरशिप पे स्टूडेंट है उनको पता होगा कि ये कौन सा रूल है और क्यों मार्केट यहाँ पे गया है, है ना। तो मार्केट क्या किया, यहाँ पे आया, 4 आवर के एरिया में जो हमारा ऑर्डर फ्लो था वहां पे आया, और ये जैसी ही दिया मैंने ये एंट्री ली, ये मैंने एंट्री क्या है ये ले ली। आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा कि मैंने ये एंट्री अपने ग्रुप में भी डाला हुआ है, ठीक है। अब ये एंट्री लेके, और टारगेट हमारा ये था, ये क्यों था टारगेट, तो अगर एक मिनट के अकॉर्डिंग देखोगे, एक मिनट में देखोगे तो ये हमारा हायर लो, ये हमारा हायर हाई, लेकिन मार्केट ने क्या किया है, ये यहाँ से ब्रेक करके ये lower low lower high lower low lower high, ये फिर से लोअर लो बनाया। लेकिन इसी में क्या हुआ कि एक इंटरनली हमारा ये एरिया था, है ना, जो हमारा क्या था, आईडीएम था, तो मार्केट को इसको लेने जाना था, और इसको लेके जाके फिर से क्या था कि हमारे जो ऑर्डर फ्लो है उसमें जाना था, है ना। तो मैंने यहां से एक एंट्री ली और एंट्री लेके ये इंटरनल जो एरिया था उसको आउट करने जाना था, इसलिए मैंने टारगेट यहां पे रखा था, है ना।
ये जो है ना, जैसा मैंने अभी 15 मिनट में बताया है वैसा ही एक मिनट में, मतलब स्ट्रक्चर जो चीज को फॉलो करता है प्रॉपर तरीके से फॉलो करता है, बस आप उसको समझना चाहिए। अब ये रीजन मैंने बता दिया कि ये मैंने बाई क्यों लिया था। अब फिर से चलते हैं 15 मिनट में, जो मैंने अभी रिसेंटली जो जिस ट्रेड की मैं चर्चा कर रहा था उस पर बात करते हैं। अब ये क्या हुआ कि 4 आवर में हमारा क्या था, आईडीएम था, हायर लो भी था और आईडीएम था, लेकिन 15 मिनट में क्या था, ये हमारा स्ट्रॉन्ग हायर लो था। तो मुझे पता था कि मार्केट मैनिपुलेट करने जाएगा और फिर से ये हमारा जो ऑर्डर फ्लो है या इस एरिया से हमारा ड्रॉप होगा। तो मार्केट यहाँ पे गया और ये हमारी liquidity थी, इसको आउट किया, फिर liquidity आउट करके जो ऑर्डर फ्लो था यहीं से ये ड्रॉप हो गया। अब यहाँ से ड्रॉप होने के बाद मार्केट को क्या करना था कि यहाँ से सब लोग बाई करते, क्यों, उनके अकॉर्डिंग क्या था, ये बाई था। तो आपने अगर यहाँ से बाई लिया है तो ये कोई बुरा नहीं है, ये भी अगर देखोगे तो बढ़िया देके गया है। लेकिन क्या है कि हायर टाइम फ्रेम के लिए अगर बढ़िया टीपी आपको चाहिए, लंबा ट्रेड चाहिए, आरआर बढ़िया चाहिए, तो हमें क्या चलना था 4 आवर के अकॉर्डिंग। तो मैंने यहाँ पे हमारी लिमिट लगी थी, ये हमारी मिस्ड हो गई, तो मुझे लेनी थी एंट्री, तो मैंने इसका वेट किया क्योंकि मार्केट यहाँ से मैनिपुलेट करे, मतलब, अ, सबको ये लॉलीपॉप दे 50 मिनट के अकॉर्डिंग बाइंग साइड में। तो मार्केट ने क्या किया, ये बाइंग साइड में गया है। और इसके बाद अगर आप देखोगे तो ये हमारा, अ, एशिया जोन भी है, तो मार्केट ये एशिया सेशन में गया, एशिया सेशन में, सेशन में जाने के बाद ऊपर गया और ये हमारा पूरा liquidity बनाया। और यहाँ से जो मैंने सेल लिया है वो 50 मिनट के अकॉर्डिंग, अ, पहले, अ, जो मेंटरशिप स्टूडेंट है उनको पता है कि कौन से रूल के अकॉर्डिंग ये हमारा सेल है, है ना। अब हम चलते एक मिनट में, एक मिनट के अकॉर्डिंग अगर देखोगे तो मार्केट ने ये हमारा हायर हाई, ये हमारा higher low, higher high, higher low, फिर से हायर हाई। मार्केट ने एक मिनट में शिफ्ट कर दिया है, स्ट्रक्चर शिफ्ट पहले ही मार्केट ने एक मिनट में कर दिया। एक मिनट में शिफ्ट करने के बाद फिर से मार्केट ने higher, lower high lower low, lower high lower low, मतलब ये बनाता चला गया। ये लोअर हाई लोअर लो बनाने के बाद मार्केट ने क्या किया है, अगर आप देखोगे तो ये पूरा स्ट्रक्चर, थोड़ी देर के लिए मैं बंद कर दे रहा हूँ, ये पूरा मैनिपुलेट करता हुआ गया है। एक मिनट में बनाया, फिर से आप चाहते तो एक मिनट में फिर से ये बाई कर सकते थे। यहाँ से आप देखो ये बाई गया है ना, एक मिनट के अकॉर्डिंग ये फिर से चोच किया है, मतलब जो 50 मिनट के अकॉर्डिंग जो बाई लेना चाह रहे थे ये चोच हुआ, मार्केट आया, फिर से ये इस नीचे आया, इसको मैनिपुलेट करके फिर से ये ऊपर गया है ना। अब अगर देखोगे यहाँ से, अगर आप देखोगे यहाँ पे अगर देखो, हम्म, हम्म, ये हायर हाई हायर लो, फिर से ये हायर हाई, ये, ये देखो मार्केट ने हायर हाई ये मैनिपुलेट किया यहाँ पे, है ना, क्योंकि कुछ सेलिंग वाले भी बैठे होंगे, जो अर्ली सेलर, जो अर्ली सेलर थे वो भी यहाँ पे बैठे होंगे, उनको मैनिपुलेट किया है, है ना। अब मैनिपुलेट करने के बाद ये जो हमारा स्ट्रक्चर है ना, ये खत्म हो गया। अब हमारा क्या हो गया, ये हमारा हायर लो, ये हमारा हायर हाई। अब इस बीच में मार्केट देखो ये पूरा liquidity बना रहा है, ये liquidity बना है। तो जैसे ही ये पूरा liquidity बन रहा था ना, मैंने ये ट्रेड लगा दी थी और ये जो, ये जो हमारा एरिया था 50 मिनट का, ये मैंने छोड़ दिया था कि मार्केट यहाँ पे जाएगा तो यहाँ से लेके फिर ड्रॉप होगा। अगर आप, अ, स्क्रीन पे भी देख पा रहे होंगे तो मैंने, अ, एम टी फोर का भी रिकॉर्डिंग किया था, तो आपको आपके साथ में भी चल रहा होगा, दिख रहा होगा, है ना। तो ये मैंने इसीलिए यहाँ पे एंट्री लगाई थी और ये ड्रॉप हुआ था। तो ये क्या है, ये पूरा मैनिपुलेशन दिखा रहा है, क्योंकि मार्केट में ऊपर 50 मिनट का क्या था, ऑर्डर फ्लो था, ऑर्डर ब्लॉक था, जो कह लो आप, उसके अकॉर्डिंग भी था। और 1 मिनट में अगर देखोगे तो 1 मिनट में क्या है, मार्केट ने ना हायर लो, हायर लो ये हमारा ये, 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 और ये मार्केट ने ये ब्रेक करके ये मैनिपुलेट कर चुका है। तो मार्केट इसको, इसके ऊपर जाना नहीं था मार्केट को, है ना, मार्केट को ना इसके ऊपर नहीं जाना था, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी मैनिपुलेट कर चुका था। ये अगर देखोगे तो यहाँ पे ये देखो मार्केट ने higher, low, higher low, sorry lower high, lower low, फिर से ये लोअर लो बनाया, लेकिन मार्केट ने यहाँ पे मैनिपुलेट कर दिया, तो इसके ऊपर मार्केट को जाना नहीं था, है ना। तो इसीलिए मैंने इसके ऊपर नहीं लगाया है एसएल, इसके नीचे ही लगाया ताकि यहाँ तक अगर मार्केट यहाँ से आए तो फिर ड्रॉप हो, है ना। इसीलिए मैंने ये अगर देखोगे आप, देखो देखो बस इसके ऊपर, इसके ऊपर लगाया, क्योंकि यहाँ पे इसके ऊपर में ना इम्बैलेंस है ना कुछ भी है, तो मार्केट मैक्स यहाँ तक जा सकता है, इसीलिए मैंने ये एंट्री लगाई थी। और अगर आप देख पा रहे होगे तो वन इस टू सिक्स का मेरा टारगेट था। अ, चलते हैं 5 मिनट में, ये हमारा वन इस टू सिक्स मतलब यहाँ का हमारा टारगेट था। वन इस टू थ्री पे मेरा, अ, टीपी वन था, ठीक है, और वन इस टू सिक्स पे मेरा मतलब 90% बुक था, बाकी को रन करने देना था, है ना। अब वही चीज़ हुआ, मार्केट गया और ये चलता चला गया, ठीक है, ये अभी तक ये रन हो रहा है। फिर दूसरा आप अगर देखोगे तो मैंने, अ, ग्रुप में बोला था, अपने टेलीग्राम ग्रुप में, कि मैंने एक बाई लिया था, एक बाई लिया मैंने यहाँ से लिया था, जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, जो मैंने शेयर भी किया था एम टी फोर एंट्री। दूसरा ट्रेड ये है जो आज आपको, अ, रन करके दिखाऊंगा, जो मैंने रिकॉर्ड कर रखा है, और एम टी फोर एंट्री भी मैंने इसका दिखाया है। और तीसरा ट्रेड ये है जो मैंने ग्रुप में बोला था कि इसको ज़्यादा मैं लंबा नहीं लिखूंगा, लंबा नहीं रखूंगा, इसको मैं पार्शियल बुक करूंगा, क्योंकि मुझे ये पता था कि ये मार्केट अभी ड्रॉप होगा और ये 4 आवर का लोअर हाई ब्रेक करेगा। तो अब फिर से चलते हैं 4 आवर में।
अगर आप देखोगे तो मार्केट ने हायर हाई, हायर लो, फिर से high, sorry lower high, lower low, lower high, lower low, फिर से अब मार्केट ने ये मैनिपुलेट कर दिया है। तो ये दोनों हो गया ना हमारा, ये खत्म हो गया है ना। अब मार्केट ने ये हमारा बना दिया है लोअर हाई, और ये दोनों जो है हमारा, ये दोनों लोअर हाई है, ये हमारा आप इसको हटा सकते हो। क्यों हटा सकते हो? क्योंकि ये अब इसका खत्म है। अब ये लोअर हाई, ये लोअर लो, ठीक है, सॉरी ये लोअर लो, ये लोअर हाई। ये लोअर हाई क्यों बना? क्योंकि मार्केट नहीं है यहाँ से इसको ब्रेक कर चुका है, ठीक है, भले ही ये आ, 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 वीक से ब्रेक किया। तो अब ये क्या हुआ है, मार्केट ने वीक से ब्रेक किया। तो अब हम क्या देख सकते हैं कि मार्केट इसको एटलीस्ट लेगा, क्योंकि ये हमारा क्या है, 4 आवर का लोअर हाई भी है, और इसको लेके मार्केट हो सकता है ये क्योंकि वीक से ब्रेक किया है और 4 आवर के एक्सट्रीम पीओआई में है। मतलब क्या है, ये अभी भी ब्रेकर ब्लॉक जो हमने मार्क कर रखा है, ये अगर आप देखोगे तो ये अभी भी आ, मतलब ब्रेक नहीं हुआ है। या फिर ये मार्केट क्या कर सकता है, इसको लेके ये जैसे ड्रॉप हो सकता है, ठीक है, या फिर आ, क्योंकि ये वीक से ब्रेक किया है तो ये मार्केट ऐसे लेके और ये फिर से ये कंटिन्यू कर सकता है और ये जा सकता है हमारा ऊपर तक। और अगर इसी को डेली में देखोगे ना, तो डेली में क्या है, जो ये एरिया है ना, ये हमारा ये एरिया जो है वो हमारा आईडीएम है, क्योंकि हायर लो है डेली का, ये अभी हायर हाई बनाया नहीं है क्योंकि उस बीच में कोई आईडीएम ही नहीं है। तो ये जाके आप खुद से देख सकते हो। तो अब मार्केट क्या कर सकता है, यहाँ से ऐसे आ सकता है और यहाँ से ऐसे जा सकता है, या फिर इसको मैनिपुलेट करके इसको ऐसे लेके और फिर से और नीचे जा सकता है। डेली का जो आईडीएम है उसको लेके, मतलब हायर लो है उसको लेके ये ऊपर जा सकता है। तो मार्केट कैसे रन करेगा, क्या करेगा, इस TRADE RECAP में आ, जो भी था, मतलब 4 आवर से लेके 15 मिनट, 15 मिनट से लेके 1 मिनट, तो मतलब ये एंट्री, ये एंट्री और ये एंट्री, सारा का लॉजिक समझा आ, समझा दिया है और रीजन भी बता दिया है।
अब मैंने क्या किया, इस उसके अकॉर्डिंग हम आपको देखना पड़ेगा। तो अगर आप देखें 15 मिनट में तो ये देखो 15 मिनट के अकॉर्डिंग क्या है हमारा, यहाँ पे भी मैनिपुलेट कर दिया, यहाँ पे भी मैनिपुलेट कर दिया। अब 15 मिनट के अकॉर्डिंग ये हमारा ऊपर जा सकता है, ठीक है।
कोशिश है कि आ, जो भी लॉजिक और रीजन आपको बताया जाए, एक्चुअल मतलब जो मैं ट्रेड लेता हूँ उसी के अकॉर्डिंग बताया जाए। या आप लोगों से अनुरोध है कि जो भी आपको रीजन और लॉजिक बताता हूँ उसे आप चार्ट पे जाके एक बार प्रैक्टिस करो और देखो, क्योंकि मैंने बता दिया आपको, सिर्फ देख लोगे वीडियो तो फिर वो आपके दिमाग में फिट नहीं होगा। वही चीज आप चार्ट पे जाके देखना स्टार्ट करोगे ना, और लॉजिक वही चीज मैंने बताया उसी को लॉजिक ढूंढ ढूंढोगे तो वो ज्यादा आपके माइंड में फिट होगा। अभी जो वीडियो चल रहा है वो आप देख पा रहे होगे कि ये मैंने जो आपको बताया है वो लॉजिक के साथ बताया है, रीजन के साथ बताया है, और इस वीडियो में मैं, अ, मैं मतलब रिकॉर्ड करने का मतलब ही है क्योंकि आप लोग शॉर्ट्स में बोलते थे कि शॉर्ट्स के साथ में सर उसका पूरा एक्सप्लेनेशन दो, तो एक शॉर्ट्स में पूरा एक्सप्लेनेशन मेरे अनुसार नहीं हो सकता, इसलिए मैं TRADE RECAP डालना स्टार्ट किया है और इसीलिए मैं रिकॉर्ड भी करने की कोशिश करता हूँ। लंबा रिकॉर्ड करना पड़ता है, पाँच, ये लगभग चार पाँच घंटे का रिकॉर्डिंग है, इसके बाद ये फिर पूरा ट्रेड हमें मिला है। इसीलिए आप लोगों से अनुरोध है कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो के शेयर करें और ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा रीजन के साथ वीडियो बना पाऊँ और आपको TRADE RECAP भी दे पाऊँ। और बाकी कोई भी चीज़, किसी भी चीज़ में आपको डाउट हो या कोई भी ट्रेड समझ में ना आ रहा हो जो मैंने लिया हुआ है या फिर ग्रुप में डाला हुआ है या फिर जो अभी जो बताया है जो स्क्रीन पे चल रहा है उसी के अकॉर्डिंग, तो आपको अगर समझ में ना आ रहा हो तो आप हमें कमेंट में बताओ, या फिर कोई टॉपिक आपको जो मैंने playlist बना रखी है उसमें कोई कंफ्यूजन हो, कोई दिक्कत हो तो वो आप कमेंट में बताओ ताकि मैं उस पर वीडियो बना सकूं। होप ये जो मैं रीज़न बताया है और लॉजिक बताया है ये आपको समझ में आया हो और उसे आप अपने चार्ट पे भी प्रैक्टिस करोगे और मेरे वीडियो को शेयर करोगे, सब लोगों तक पहुंचाओगे, सब्सक्राइब करोगे। अब मिलता हूं मैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए राम राम, नमस्कार, जय हिंद।